हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस के विज्ञान का यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, आपको पेपर हल करने के लिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलता है, जिसमें आपका विज्ञान का पेपर टोटल कितने नंबर का रहेगा? सत्तर नंबर का। फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ निर्देश दिया गया है, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। आप सभी निर्देश के बारे में पहले से जानते भी होंगे। चलिए सीधे प्रश्न पत्र को हल करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये प्रश्न पत्र ऐसा है जहां से आपके बोर्ड के एग्जाम के साथ साथ में आपके अर्धवार्षिक पेपर में भी यही प्रश्न पूछा जाता है। फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का सवाल क्या है, यदि आपतन कोण आई परावर्तन कोण आर हो तो अपवर्तित किरण विचलित होगी। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि आपतन कोण दिया रहे और परावर्तन कोण आर हो तो उसमें अपवर्तित किरण विचलित कितना होगा। तो उसे सीधे याद रखिएगा कि आई माइनस are होता है, कितना विचलन होगा? आई माइनस are. देखिए फ्रेंड, जैसे एक प्रकार का एक दर्पण है, एक तल है, यहाँ पे एक आपतित किरण ऐसे आता है और यहाँ से लंब होता है, इसे यहाँ परावर्तित हो जाता है। यहाँ पे ये आपतन कोण, ये परावर्तन कोण बनता है। इन दोनों का अंतर करेंगे तभी आपको क्या मिलता है? अपवर्तित किरण मिलता है। इसमें सही जवाब का वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए फ्रेंड्स, इसको जरूर याद रखिएगा, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला प्रश्न है कि ताप बढ़ाने पर किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोध, ठीक है, ऑप्शन है अपवर्तित होता है, घटता है या बढ़ता है। तो फ्रेंड देखिए, जब आप किसी भी चालक का ताप बढ़ाते हैं तो उसका प्रतिरोध क्या होता है? बढ़ता है। याद रखिएगा, क्या होता है, यदि चालक है उसका ताप बढ़ाएंगे तो उसका प्रतिरोध क्या होता है? बढ़ता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ में आप याद रखिएगा अचालक, अचालक, देखिए अचालक जो होता है, यदि ताप बढ़ाते हैं, ताप बढ़ाने पर अचालक का जो प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध घटता है। क्या होगा? घटता है। देखिए यहाँ पे चालक है और चालक का ताप बढ़ाते हैं तो उसमें प्रतिरोध आपको क्या होता है? बढ़ता है। यदि अचालक है तो ताप बढ़ाएंगे तो उसमें प्रतिरोध घटता है। दोनों प्रश्नों को साथ में याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रिज्म द्वारा विचलन अधिकतम होता है। आपका यहाँ पे देखिए प्रश्न पूछा है, ऑप्शन है बैंगनी रंग का, हरे रंग का, पीले रंग का या लाल रंग का। फ्रेंड्स यहाँ पे एक प्रश्न आप जरूर याद रखिएगा, यहाँ पे एक प्रश्न पूछा लेकिन आपको कई प्रश्न साथ में बता देते हैं। देखिए आपसे बोर्ड के एग्जाम में एक विचलन पूछता है, बार बार विचलन पूछेगा, प्रकिरण पूछता है, प्रकिरण के बारे में। इसके अलावा आपको अपवर्तनांक पूछता है, अपवर्तनांक।
और इसके साथ में एक तरंग दैर्ध्य पूछता है, तरंग दैर्ध्य। इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा। यहाँ पे पूछता है सबसे अधिक, सबसे अधिक मतलब अधिक पूछता है और कम पूछता है। पूछता है कि विचलन सबसे अधिक किसका होता है, प्रकीर्णन किसका अधिक सबसे होता है, अपवर्तनांक। ये तीनों के बाद में सबसे अधिक पूछेगा तो आप सिर्फ याद रखिएगा बैगनी रंग का। किसका? बैगनी रंग। बैगनी रंग का जो होता है विचलन सबसे अधिक, प्रकीर्णन सबसे अधिक, अपवर्तनांक, ये तीनों जो होता है बैगनी रंग का अधिक होता है। और कम किसका होता है तो याद रखिएगा लाल रंग का। देखिए विचलन, प्रकीर्णन, अपवर्तनांक सबसे अधिक बैगनी रंग का होता है। विचलन, प्रकीर्णन, अपवर्तनांक सबसे कम किसका होता है? लाल का होता है। इसके अलावा तरंग दैर्ध्य याद रखिए, तरंग दैर्ध्य जो अधिक होता है लाल का होता है और कम किसका होता है? बैगनी का, ठीक है, बैगनी का। ये इसका उल्टा होता है, ठीक है। तो आप यहाँ तरंग दैर्ध्य किसका अधिक होता है? लाल का। कम किसका होता है? बैगनी का। जबकि ये तीनों बैगनी रंग का अधिक होता है, लाल का कम होता है। अब चलिए देखिए यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। यहाँ प्रिज्म द्वारा विचलन अधिकतम पूछा है, मतलब अधिकतम मतलब अधिक किसका होगा तो बैगनी रंग का, तो इसका सही जवाब का वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आपके सामने देखिए अगला नंबर का सवाल चौथा नंबर का क्या है कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है, इसकी फोकस दूरी पूछ रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी एफ जो होता है वक्रता त्रिज्या का आधा होता है, तो वक्रता त्रिज्या 20 है तो 20 का आधा करेंगे कितना हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे फोकस दूरी पूछा है तो अवतल दर्पण, देखिए अवतल दर्पण, ठीक है, अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होता है माइनस में होता है, किसमें होता है, माइनस में। तो यहाँ 10 दिया तो यहाँ फोकस दूरी कितना होगा, 10 माइनस दस हो जाएगा। तो यहाँ ऑप्शन में देखिए माइनस दस कहाँ पे है, तो ख वाला। इसके साथ में एक कंसेप्ट यहाँ पे अपना क्लियर कीजिएगा, एक उत्तल दर्पण होता है, क्या होता है, उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होता है धनात्मक होता है, ठीक है। ये और उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक, अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक, इन दोनों कंसेप्ट को यहाँ पर क्लियर करके पेपर देने जाइएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, एक प्रोटॉन पर विद्युत आवेश की मात्रा होती है। तो फ्रेंड्स देखिए जो प्रोटॉन हो चाहे इलेक्ट्रॉन हो, तो प्रोटॉन पे विद्युत आवेश की मात्रा डायरेक्ट याद रखिए एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस कूलाम होता है, इसे याद रखिएगा। देखिए प्रोटॉन पे पूछेगा तो यहाँ धनात्मक रहेगा, प्रोटॉन पे क्या होता है धनात्मक, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन पूछता है तो इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है माइनस एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस होता है, ठीक। इलेक्ट्रॉन पे देखिए ये इलेक्ट्रॉन पे है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पे आवेश पूछेगा तो ये होगा, प्रोटॉन पे पूछ रहा है तो धनात्मक एक दशमलव छः गुणे दस माइनस उन्नीस। अब खोजिए एक दशमलव कहाँ पे, देखिए एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस कूलाम, तो ये होगा। ये ऑप्शन मत लगाइएगा, ये इलेक्ट्रॉन पे होता है, देखिए माइनस दिया ना तो ये इलेक्ट्रॉन पे होगा, जबकि प्रोटॉन पे होगा एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस कूलाम। अब देखिए आपके सामने छठवां नंबर का सवाल क्या है कि किसी तार की लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई की कितनी गुनी है, तीन गुनी, तो उसका प्रतिरोध हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तार की लंबाई प्रतिरोध क्या होता है, R equal to rho L upon A होता है। यानी कि जो प्रतिरोध होता है लंबाई की क्या होता है, समानुपाती होता है, यानी कि लंबाई आपका जितना बढ़ेगा उतने प्रतिरोध बढ़ता है। यहाँ पे करा किसी तार की लंबाई क्या है, उसकी प्रारंभिक लंबाई के तीन गुना, यानी कि आपकी लंबाई कितना हो रहा है, तीन गुना ना, यहाँ तीन गुना आपका प्रतिरोध बढ़ रहा है, तीन गुना तीन गुना लंबाई बढ़ रहा है, तो उसमें प्रतिरोध कितना बढ़ेगा, तीन गुना ही बढ़ेगा। इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पूछता है खींच कर, खींच कर यदि आप उसकी लंबाई को खींच कर बढ़ाते हैं तो उस समय प्रतिरोध जो होता है R equal to R dash equal to हो जाता है एन स्क्वायर आर होता है। एन स्क्वायर क्या हो जाता है, आर होता है। ये एन स्क्वायर क्या क्यों होता है, जब खींच कर कहेगा, यदि यही प्रश्न पूछता है कि लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई तीन गुना, तो तितली के नौ गुना हो जाता है, ठीक है। लेकिन इसकी प्रारंभिक लंबाई वो सिर्फ बढ़ाया जा रहा है, इसमें क्या हो जाए तीन गुना, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यदि प्रश्न में कहेगा खींच कर तो नौ गुना लगाइएगा, यदि सीधे डायरेक्ट इस तरह कहेगा कि किसी तार की लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई की तीन गुनी करने पर उसका प्रतिरोध पूरा सीधा सीधा कहेगा, खींच का शब्द नहीं लिखा रहेगा, उसमें प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला सातवां नंबर का प्रश्न क्या है कि स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु होता है। अब देखिए यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर कीजिएगा। देखिए यहाँ पे आपको बार बार प्रश्न क्या पूछता है, एक पूछता है दूर बिंदु, एक पूछता है दूर बिंदु क्या होता है, ठीक, एक पूछता है निकट बिंदु, निकट बिंदु। तो देखिए फ्रेंड्स, स्वस्थ आँख का दूर बिंदु पूछेगा ना, स्वस्थ आँख का दूर बिंदु तो वो होता है आपका अनंत होता है, और निकट बिंदु पूछेगा तो वो क्या होता है आपका 25 सेंटीमीटर होता है। कितना होता है, 25 सेंटीमीटर। तो स्वस्थ आँख का दूर बिंदु कहेगा तो अनंत, और स्वस्थ आँख का निकट बिंदु कहेगा तो 25 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे स्वस्थ आँख कहाँ है, यहाँ 25 सेंटीमीटर, इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मीटर में दिया है तो मीटर में नहीं होता, ये ऑप्शन गलती होता है आपका, तो कौन सा होगा, सेंटीमीटर में होगा, ये मात्रक भी ध्यान दीजिएगा, सेंटीमीटर में होता है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस प्रश्न को जरूर तैयार करके जाइएगा, ये बहुत बोर्ड के एग्जाम में पूछता है। क्या प्रश्न है कि F E two O three plus two A L, देखिए आर का मतलब होता है रिएक्शन, मतलब ये आपस में रिएक्शन किया है, अभिक्रिया किया है। तो A L two O three two F E दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है आपका, यहाँ पे ध्यान देंगे ना, यहाँ पे एल्युमिनियम क्या कर रहा है कि एफ ई को यहाँ से हटा रहा है, यानी कि उसका स्थान ग्रहण कर रहा है। तो यहाँ पे एल टू ओ थ्री बन रहा है और एफ ई यहाँ से विस्थापित हो जा रहा है। ये कौन सा अभिक्रिया होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन में देखिए इसको क्या कर रहा है, विस्थापित कर रहा है यहाँ से ना, तो ये विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन घ वाला करेक्ट हो जाएगा।
अगला नंबर का देखिए, कोई विलयन लाल लिटमस जो होता है, देखिए लाल लिटमस को कैसा कर दे रहा है, नीला कर दे रहा है, तो इसका पीएच मान होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जब ये लाल कोई विलयन जो लाल को किसमें कर रहा है, नीला में ना, जब नीला में कर रहा है तो इसका पीएच मान कितना होगा। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा कि जब कोई विलयन लाल लिटमस को नीला करता है तो वो कैसा विलयन होता है, क्षार होता है। और क्षार का पीएच मान कितना होता है, तो क्षार का पीएच मान सात से अधिक होता है। क्या होता है, सात से अधिक होता है, ठीक है। अब देखिए एक दिया है, चार दिया है, पाँच दिया, एक दिया, तो देखिए एक एक नहीं होगा, यहाँ पे ए ऑप्शन दस होना चाहिए, ठीक है, यानी सात से ऊपर होना चाहिए। तो ये दस मान लीजिए है तो इसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्षार हमेशा जो होता है सात से अधिक ही होता है, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में प्रबल क्षार है, आपको बताना प्रबल क्षार क्या है, सी ओ एच डैश होगा, यानी कैल्शियम ऑक्साइड है, potassium hydroxide, magnesium hydroxide, so ammonia hydroxide. तो देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रबल क्षार क्या है आपका। तो देखिए सबसे प्रबल क्षार के ओ एच होता है, इसको याद रखिएगा, सबसे प्रबल क्षार के ओ एच होता है। अगला सवाल, सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या क्या है। देखिए यहाँ पे पहले ध्यान दीजिए, सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला क्या होता है, H two S O four होता है। इसमें अम्लीय हाइड्रोजन यानी हाइड्रोजन का मात्रा बताना था, हाइड्रोजन की कितनी संख्या है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या दो है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर बारहवां नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित करता है। तो सक्रियता श्रेणी में जो तत्व हाइड्रोजन से ऊपर होता है वह हाइड्रोजन को मुक्त करता है। तो इसमें जब ध्यान देंगे तो यहाँ पर मैग्नीशियम है आपका, प्लेटिनम है, कॉपर है और पारा है। तो इसमें जो हाइड्रोजन को विस्थापित करेगा वो मैग्नीशियम। वो सक्रियता श्रेणी जैसे आप पढ़ेंगे के एन ए एम जी इस तरह होता है ना, इसके नीचे इस तरह जैसे जैसे इसके नीचे बढ़ते चले जाते हैं उसकी सक्रियता श्रेणी घटती चली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, मैग्नीशियम जो देखिए hydrogen H G A G A U ऐसे पढ़ाएं आप सभी को। तो इसके ऊपर के जितने भी तत्व हैं वह हाइड्रोजन को क्या करेगा, मुक्त करेगा। तो यहाँ पे कौन सा होगा, क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है N A C L, N H S O four, N A two S O four, N A C L. तो यहाँ पे अम्लीय लवण पूछा है। अम्लीय लवण का मतलब जो होता है जिसमें एच की मात्रा, हाइड्रोजन की मात्रा होगा वो अम्लीय लवण होता है। इसमें चारों ऑप्शन में देखेंगे तो N A H S O four के साथ ही हाइड्रोजन यहाँ पर उपस्थित, इसलिए अम्लीय लवण क्या हो जाएगा आपका, ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए आपका चौदहवां नंबर का सवाल क्या है, यकृत स्रावित करता है। इसको जरूर आप याद रख के जाइएगा कि यकृत क्या स्रावित करता है। ऑप्शन लार, जठर रस, पित्त रस, अग्न्याशयी रस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो यकृत होता है किसे स्रावित करता है, तो ये स्रावित करता है पित्त रस को। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि यकृत जो स्रावित करता है पित्त रस को स्रावित करता है।
अगला नंबर पंद्रहवां नंबर का देखिए, पादपों में जाइलम का कार्य है। देखिए इस शब्द को ध्यान दीजिएगा, एक जाइलम पूछता है बोर्ड के एग्जाम में, एक फ्लोएम पूछता है। क्या पूछता है? फ्लोएम। ये दो शब्द बहुत पूछता है। जाइलम में देखिए ज लेंगे और ज ले लीजिए, यहाँ से ल लीजिए, इस प्रकार से हो गया जल। जल यानी पादपों में जाइलम का कार्य होता है, यानी कि जल का वहन करता है। जाइलम क्या करता है? जल का वहन करता है। इसमें ऑप्शन में देखिए जल का वहन कौन कर रहा है, तो यहाँ पे होगा ख वाला ऑप्शन सही होगा। तो जल का संवहन जो करता है वो जाइलम होता है। इसके अलावा फ्लोएम की याद रखिए, फ्लोएम जो होता है भोजन का संवहन करता है। किसका करता है? भोजन का संवहन पूछेगा तो फ्लोएम करता है, और जाइलम जो होता है जल का संवहन करता है पेड़ पौधों में, ठीक है। अगला देखिए, पराग नली में नर युग्म की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन आपका देखिए एक है, दो है, तीन है, आठ है। इसमें से आप सभी को बताना है कि पराग नली में नर युग्म की संख्या कितनी होती है, तो टोटल होती है आपकी दो, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्रहवां नंबर का देखिए, मनुष्य में प्रत्येक जबड़े में चवर्णक दंतों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है दो होगा, चार होगा, छः होगा, आठ होगा। इसमें इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। टोटल कितने होते हैं? छः होते हैं। अगला अठारहवां देखिए, मेरुरज्जु में मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिका की संख्या कितनी है? पंद्रह होगा, इकतीस होगा, इक्कीस, अनिश्चित। तो इकतीस जोड़ी होती है, इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ना। मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? तो इकतीस होती है, जिसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका क्या है कि पराग कोश में होते हैं, बाह्यदल होगा, वर्तिका होगा, अंडाशय होगा या अंड बीजांड होगा। तो जो पराग कोश होते हैं उसमें जो होता है वर्तिका होता है, इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला बीसवां नंबर का, पीढ़े में तीन अनुपात वन अनुपात प्राप्त होता है, कब प्राप्त होता है? एक संकर क्रॉस में प्राप्त होता है, द्विसंकर में, या क और ख दोनों होगा, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पीढ़ी जो तीन अनुपात वन का अनुपात है उसमें एक संकर क्रॉस में प्राप्त होता है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीन अनुपात वन का अनुपात जब कहेगा तो किसमें प्राप्त होता है? एक संकर क्रॉस में होता है। चलिए फ्रेंड्स देखिए, अब यहाँ से वर्णनात्मक प्रश्न होता है। इस सब जितने भी प्रश्न बताने वाले हैं इन सभी प्रश्नों को आप तैयार करके जरूर जाइएगा। देखिए पहला प्रश्न है कि 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण से कोई बिंब 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, प्रतिबिंब की स्थिति प्रकृति बताइए। यहाँ फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर दिया है और कितनी दूरी पर रखी है, यानी कि देखिए ये एफ का मान है, यहाँ पे यू का मान दे दिया है और भी का मान यहाँ से पूछ रहा है, तो ये चार नंबर का रहेगा। आप इस फार्मूला पे इसको लगा लीजिएगा, one upon F equal to one upon V plus one upon U पे, ठीक है, इसमें लगा लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए उत्तल दर्पण के लिए कहा है, उत्तल दर्पण के लिए प्लस में होता है, यू का मान शायद माइनस में रख के इसको हल कर लीजिएगा। सवाल आप हल जरूर कर लीजिएगा।
अगला बायोसेवर्ट का नियम आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ये चार नंबर का आपको आने वाला है। इसके अलावा देखिए एक घंटे में पचास वोल्ट विभवांतर छियानवे हज़ार कूलाम आवेश को स्थानांतरित करने में कितनी ऊष्मा परिकलित करना पड़ेगा, यानी यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपसे, ऊष्मा पूछ रहा है कि कितना ऊष्मा आपको परिकलित करना पड़ेगा। यहाँ पे Q का मान दिया है, Q इक्वल टू कितना दिया है, छियानवे हज़ार। यहाँ से क्या कीजिए, Q इक्वल टू पता है ना आई आई टी, इस पे लगा के यहाँ से पहले टी के मान ज्ञात कर लीजिएगा, फिर इसके अलावा आप उष्मा वाला फार्मूला लगा लीजिएगा, H equal to V square V I T लगा लीजिए, वी आई टी पे लगा लीजिएगा, ये आपका कैलोरी में निकल जाएगा उष्मा की मात्रा, या जूल में वी आई टी लगा लीजिएगा ना, ये जूल में इसका आंसर निकल जाएगा। आप लगा लीजिएगा इस सवाल को इस फार्मूले पे। अब देखिए उत्तम उत्तल दर्पण के लिए one upon F one upon U plus one upon V का निगमन करना है, संकेत के मान अर्थ, यानी एफ किसको दिखाता है, यू किसको दिखाता है, वी किसको दिखाता है, ये दिखाना रहेगा। इसके अलावा अथवा में दिया है कि चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर लगने वाले बल का सूत्र, यानी एफ इक्वल टू आपको ये पता करना, F equal to B I L, ठीक, इस फार्मूले को तैयार करके जरूर जाइएगा। अब अगला नंबर का सवाल देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न है, संतुलित करना है आपको समीकरण को क्या करना है, संतुलित करना है। कितने नंबर का है, चार प्रश्न है, चार नंबर का है। C O two plus H two O C six H twelve O six plus O two plus H two, इसको संतुलित कर लीजिएगा आप, कैसे संतुलित होगा। इसके बाद संतुलित करने का मतलब होता है कि इधर देखिए कार्बन के कितने परमाणु है, छः, इधर कितने, अरे छः करें, इधर एक है, इधर छः है, इधर भी छः करने के लिए छः ले लेंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब इधर देखिए ऑक्सीजन छः दूना के बारह ऑक्सीजन हो रहा है, इधर छः दो आठ और इधर इधर यहाँ चार ले लेंगे। देखिए छः दो आठ और चार कितना हो जाएगा, छः दो आठ और चार बारह हो जाएगा। अब हाइड्रोजन इधर देखिए कितना है, बारह हाइड्रोजन है ना, यहाँ पे हाइड्रोजन कितना लेना पड़ेगा, यहाँ पे हाइड्रोजन ऐसे कीजिएगा छः बारह है ना, और ये कितना है ऑक्सीजन, देखिए यहाँ पे छः दूना के बारह को ऑक्सीजन हो जा रहा है। यहाँ पे आपको हाइड्रोजन बराबर करना है, तो हाइड्रोजन बराबर करने के लिए कितना लेंगे, आठ ले लीजिए ना, बारह चार सोलह, आठ लीजिएगा। यहाँ पर आठ लेते हाइड्रोजन तो आठ दूना के सोलह हो जाएगा, और यहाँ भी आप लेंगे तो हाइड्रोजन भी सोलह हो जाएगा, और ऑक्सीजन देखिए छः दो आठ और आठ चार बारह, इस तरह ऑक्सीजन भी बारह हो जाएगा, ठीक है। इसको संतुलित कर लीजिएगा फ्रेंड्स, बैठ के आराम से इसको संतुलित कर लीजिएगा, ठीक। इसी तरह देखिए ये भी संतुलित करना, ये भी संतुलित, ये भी संतुलित, सभी समीकरण संतुलित कर लीजिएगा, आप आसानी से संतुलित कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए ब्लीचिंग पाउडर जिसे विरंजक चूर्ण कहते हैं, इसका रासायनिक नाम और सूत्र जरूर लिखिएगा और इसे बनाने की विधि एवं उपयोग जरूर इसका तैयार करके जाइएगा। ब्लीचिंग पाउडर का formula C A O C L two, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ये बोर्ड के एग्जाम है, ब्लीचिंग पाउडर होगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस हो गया, इसको जरूर तैयार करके जाइएगा। अब देखिए अगला नंबर का जो सवाल है, अयस्क के सांद्रण से आप क्या समझते हैं, यानी सांद्रण के बारे में पढ़ना है। अयस्क के सांद्रण के मुख्य विधियाँ जो बताएं आप सभी को याद करके जाएगा छः नंबर का। इसके अलावा रासायनिक अभिक्रिया क्या होता है, यह कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का उदाहरण सहित आपको एग्जाम्पल देना है। जैसे आपको रासायनिक समीकरण निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, जैसे संयोजन अभिक्रिया हुआ, फिर विस्थापन, द्विविस्थापन, इस प्रकार से हुए ना रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, उसको पढ़ के आपको जाना है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे क्या है आपका अमाशय किसे कहते हैं, इसके तीन प्रमुख कार्य लिखिए जो चार नंबर का अमाशय आहार नाल के बारे में पढ़ के जरूर जाइएगा। गर्भ निरोध की विभिन्न विधियां जो हैं उसको पढ़ लीजिएगा चार नंबर का। स्वपरागण के लिए आवश्यक अनुकूल तथा इनके लाभ, स्वपरागण क्यों होता है, कैसे होता है, लाभ उसके हानियाँ आता है पेपर में पढ़ के जाइएगा। इसके अलावा मुख से लेकर अमाशय तक होने वाली पाचन क्रिया के बारे में, जो पाचन क्रिया है ना, आहार नाल जिसमें होता है, जिससे आप भोजन ग्रहण करते हैं, कहाँ कहाँ पे पचता है, छोटी आंत बड़ी आंत क्या होता है, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, छः नंबर का रहेगा। इसके अलावा यकृत के कार्य उल्लेख के बारे में आपको पढ़ के जाना है। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर जितने भी पॉइंट बताए हैं और बहुविकल्पी प्रश्न कराए उन सभी प्रश्नों को आप करके बोर्ड के एग्जाम में या आपका अर्धवार्षिक पेपर चल रहा है उस समय ये प्रश्नों को पढ़ के जरूर जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।